नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर महाराष्ट्र से सामने आ रही है, जहां सलमान खान के बांद्रा स्थित गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर फायरिंग की गई है। दो अज्ञात बदमाश सुबह सुबह पांच बजे सलमान खान के घर के बाहर आते हैं, चार राउंड फायरिंग करते हैं, जिसका CCTV वीडियो भी सामने आ गया है। आपको वो वीडियो दिखा रहे हैं, जरा देखिए कि कैसे दो बाइक सवार आते हैं और सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग करके वहां से फरार हो जाते हैं। बताया जा रहा है कि एक गोली सलमान खान की बालकनी पे लगी है तो दूसरी बाहरी दीवार पे लगी है। फॉरेंसिक टीम जो है वो सलमान खान के घर के बाहर मौजूद है, जांच कर रही है। वहीं इस बीच सलमान खान के घर के बाहर सुरक्षा व्यवस्था को भी चाक चौबंद कर दिया गया है। इस घटना के बाद से राजनीति भी चरम पे चल रही है। सीएम शिंदे ने सलमान खान से फोन पर बातचीत की है, तो वहीं डीजीपी जो है वो कानून व्यवस्था का ध्यान रख रहे हैं। लगातार इस पे बयानबाजी भी शुरू हो गई है। संजय राउत कह रहे हैं कि महाराष्ट्र में कानून व्यवस्था पूरी तरह से फेल है। तो आखिर किसने की ये फायरिंग, ये सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि लगातार सलमान खान को जान से मारने की धमकी दी जा रही थी। ऐसे में क्या कुछ बड़ी खबर सामने आ रही है बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. कौन हो सकता है, किसके इशारे पर यह काम किया गया?
देखिए, Bollywood से जुड़ी हुई जब भी खबर कोई आती है तो उसको थोड़ा एक दूसरी नज़र से देखा जाना चाहिए। Bollywood के लोग इतने शातिर हैं कि ये फिल्म प्रमोशन के लिए, प्रचार के लिए, मीडिया में आने के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार रहते हैं। मे बी ये वो केस ना हो, लेकिन with pinch of salt you must treat these news जब भी मामला Bollywood का है। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि बॉम्बे में कुछ दिन पहले एक और घटना घटी थी जहां इसी तरह के हाई प्रोफाइल अंबानी, मुकेश अंबानी के घर के बाहर विस्फोटक मिले थे, जेलेटिन की छड़ें मिली थी। बाद में क्या कहानी निकली वो पूरी दुनिया जानती है कि किस तरह से ये सचिन वाजे जो है इसमें शामिल पाया गया। अब जरा आते हैं इस पूरी कहानी के ऊपर कि ये जो घटना है साढ़े चार बजे, साढ़े चार बजे मॉर्निंग की घटना है, लेकिन अगर आप मुंबई के टाइमलाइन के हिसाब से देखें तो ये लेट नाइट इसको कह सकते हैं आप। उस समय कोई नहीं है, CCTV फुटेज में भी मालूम चल रहा है कि सड़क पे कोई भी व्यक्ति नहीं है, कोई कुछ नहीं है। दो मोटरसाइकिल आता है, फायर करके वो सीधे सीधे भागते हुए निकल जाता है। पुलिस क्या कह रही है? पुलिस ये कह रही है इनिशियल जांच से कि भाई ये दो लोगों ने गोलियां चलाई, लेकिन इनका एम सलमान खान को मारने का नहीं था, एक मैसेज देने का था। अब ये मैसेज कौन दे रहा है?
कैसे ये घटना घटी, ये जांच का विषय है। मैंने कहा कि भाई ये जो इस तरह की घटनाएं Bollywood में जब होती है तो उसको थोड़ा शक की निगाह से इसलिए भी देखना चाहिए कि भाई फिल्म प्रमोशन के लिए इन लोगों ने सब तरह की गंदगी फैलाई है,
लेकिन इस वक्त फिल्म प्रमोशन की बात नहीं की जा रही है। सवाल इसलिए खड़े हो रहे हैं क्योंकि लॉरेंस बिश्नोई, गोल्डी बराड़ की तरफ से लगातार सलमान खान को धमकियां भी मिल रही थी, उसके बाद उनकी सुरक्षा को भी बढ़ाया गया। ऐसे में इस घटना को उसके साथ जोड़कर देखा जा रहा है।
इसलिए इस मसले को उसी एंगल से देखना भी चाहिए। देश के बड़े एक्टर हैं, इनकी जांच की, जान की सुरक्षा की जिम्मेदारी जो है पुलिस की है। ऑलरेडी इनको वाई प्लस सुरक्षा दिया जा चुका है, ऑलरेडी ये सुरक्षा घेरे में रहते हैं। और ये जो पूरी जो तहकीकात चल रही है, जो इनिशियल रिपोर्ट आ रही है, वो इनिशियल रिपोर्ट के मुताबिक ये काम गोल्डी बरार या बिश्नोई गैंग का हो सकता है। क्या है ये मसला? ये मसला बहुत पुराना है। ये सलमान खान ने जो हिरन कांड जो उनका है, हिरन कांड के बाद जो कार्रवाई चल रही है, कोर्ट में सब कुछ हो रहा है, तो ये जो बिश्नोई समुदाय है उसके लिए वो एक बहुत ही पवित्र जानवर है, पूजा उसकी होती है, उसकी हत्या का आरोप है। तो उस वक्त से ही ये कहा जा रहा था कि सलमान खान माफी मांगे और एक मंदिर के बारे में बिश्नोई गैंग की तरफ से ये कहा जा रहा था कि भाई आप वहां मंदिर में आकर के आप माफी मांग लो, मामला सलट जाएगा, मामला खत्म हो जाएगा। लेकिन कानूनी दाव पे चल रहा है। तो ये कहानी 2023 की है कि जब एक ईमेल आता है, ईमेल किसको आता है और ईमेल में क्या लिखा हुआ है, कोई मोहित गर्ग नाम के व्यक्ति ने उस ईमेल को भेजा और ये कहा कि तेरे बॉस सलमान खान से गोल्डी भाई मतलब गोल्डी बरार को बात करनी है। लॉरेंस बिश्नोई का इंटरव्यू तो देख लिया होगा, नहीं देखा तो बोल देना कि देख ले। ये इंटरव्यू क्या है? ये इंटरव्यू एबीपी न्यूज के ऊपर वो आया था, जिसमें उसने सीधे सीधे सलमान खान को बाकायदा धमकी दी थी। क्या धमकी दी थी उसने? ये प्रोग्राम आता ऑपरेशन दुर्दांत, उसके अंदर, तो उसमें उसने कहा था कि हिरन की हत्या को लेकर उन्हें माफी मांगनी होगी, वह बीकानेर के हमारे मंदिर में जाकर माफी मांग ले। अभी तो मैं गुंडा नहीं हूं, लेकिन सलमान खान को मारकर गुंडा बन जाऊंगा। मेरे जीवन का लक्ष्य सलमान खान को मारना है, सुरक्षा हटने पर सलमान खान की हत्या करूंगा। और ये इंटरव्यू बड़ा फेमस भी हुआ था और उसके बाद से इनकी सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। लेकिन अभी रिसेंटली एक और घटना घटी। ये घटना है कनाडा के अंदर, जहां गिप्पी ग्रेवाल, ये फिल्म डायरेक्टर प्रोड्यूसर है, एक्टर प्रोड्यूसर है, वो उसके घर पे हमला किया गया था, जिसका इन लोगों ने, इस गैंग ने जो है वो बाकायदा उसका आ, क्लेम किया था कि हमने वो हमला किया है और ये बताया गया था कि भाई ये जो गिप्पी ग्रेवाल है वो सलमान खान का करीबी है, कनाडा में रहता है, इस वजह से उसको टारगेट किया गया। तो कहने का मतलब ये है कि ऑलरेडी सलमान खान के ऊपर इस तरह के गैंग के द्वारा बार-बार वो धमकी दी जा रही थी और उसके बाद सुरक्षा भी बढ़ा दी गई थी। लेकिन ये जो आज की जो घटना घटी है, इस घटना से एक बात तो साफ है कि दो लोग आए, CCTV फुटेज है, ये कंफर्म हो रहा है। अब आगे इन्वेस्टिगेशन से मालूम चलेगा कि वाकई ये दो लोग और जो कुछ लोग जो जानकारी मुंबई पुलिस की तरफ से दी जा रही है कि ये दोनों बाइक के ऊपर जो बाइक सवार थे उनका जो कद काठी था वो लग रहा है कि वो हरियाणा या राजस्थान के हैं। ये पुलिस के सूत्र बता रहे हैं। बाकायदा इन्वेस्टिगेशन वो जारी है। अभी ये भी पता करने की कोशिश की जा रही है कि किस वेपन से किया गया है, गोली क्या है।
देखिए, फायरिंग के निशान भी जो है वो साफ-साफ नजर आ रहे हैं। फॉरेंसिक टीम की जब सारे लोग पहुंचे तो वहां पे जांच करते हुए उन्होंने फायरिंग के जहां पे निशान हुए उसको गोला भी लगाया गया। जांच तो चल रही है, लेकिन कौन हो सकता है ये बड़ा सवाल है। क्या माना जाए, क्या वाकई में जो आपने कहानी बताई कि लगातार धमकियां दी जा रही थी, बड़े-बड़े बयान भी लॉरेंस बिश्नोई की तरफ से भी सामने आए, उन्हीं की गैंग का कोई दो शख्स हो?
देखिए, अगर जो गोल्डी बरार और बिश्नोई गैंग, इन लोगों की अगर आप बात करें कि इस तरह की हमला अगर होती है तो वो फौरन क्लेम भी करते हैं। ये बात समझिए, अभी तक क्लेम नहीं किया गया है एक कहानी, और we should not jump to a conclusion कि ये जो है इसी गैंग ने किया या इस गैंग का की कार्रवाई है। ये कुछ भी हो सकता है। मुंबई के अंदर अंडरवर्ल्ड भी ऑपरेट करता है, मुंबई के अंदर तरह तरह के लोग भी ऑपरेट करते हैं। अभी बहुत सारी सलमान खान जो है आजकल वो थोड़ा ज़्यादा ही हिंदू पर्व त्यौहार में आते हैं जाते हैं, जिहादी कनेक्शन भी हो सकता है। कई सारी चीज़ें हैं जो इस वक्त अभी जब तक पुलिस की तरफ से कोई बात कही ना जाए तो ये सारे ऑप्शंस जो है वो ओपन है। गोल्डी बरार का गैंग भी ओपन है, जिहादी गैंग भी ओपन है, अंडरवर्ल्ड के द्वारा किया गया ये भी ओपन है, या फिर कोई कलाकारी। आप ये समझिए कि न्यूज़ में बहुत दिनों से आप नहीं हैं तो न्यूज़ में बनने के लिए एक चीप पॉपुलैरिटी पाने के लिए, तो ये सब के सारे के सारे ऑप्शंस जो हैं अभी ओपन है। ये पुलिस राइट
बिल्कुल, अभी जांच जारी है, कुछ ही घंटों में शायद कुछ ना कुछ खुलासा होगा। लेकिन फडणवीस भी कह रहे हैं कि जांच चल रही है, लेकिन राजनीति अचानक से क्यों शुरू हो जाती है? संजय राउत बाहर आते हैं, कह रहे हैं कि महाराष्ट्र में कोई सुरक्षित नहीं है, महाराष्ट्र में कानून व्यवस्था फेल है। एक छोटी सी घटना को लेकर इतना ज्यादा माहौल बनाया क्यों जा रहा है?
भाई बताना चाहिए संजय राउत को कि जब सुशांत सिंह राजपूत की हत्या की गई उस समय लोग सब सुरक्षित थे। जब उस तरह से दिशा सालियान की मौत हुई तब सारे लोग सुरक्षित थे। ये तमाशा, ये लोगों को हर चीज में राजनीति करना बंद करना चाहिए।
अभी कोई घटना घटी है, पुलिस वाले साफ साफ करें। देखिए साढ़े चार बजे रात और गोलियां चल रही है घर के बाहर, खिड़की में लगी गोली, दीवार पे लगी गोली।
सलमान खान भी अंदर मौजूद।
आ, अन, वो तो भाई रात में तो घर में ही मौजूद होंगे, लेकिन क्या उनको ये मालूम है? ये पुलिस इनिशियल रिपोर्ट में साफ साफ कह रही है कि भाई ये कोई मैसेज दे रहा है, ये मैसेज कौन दे रहा है, क्या है इसके पीछे की मंशा, ये तो जांच से मालूम चलेगा। लेकिन अभी कोई कंक्लूड कर देना कि भाई पूरी तरीके से वहां पे लॉ एंड ऑर्डर फेल हो गया, ये अचानक से Bollywood के किसी व्यक्ति के ऊपर कोई कांड होता है, ये महाआघाड़ी वाले, ये शरद पवार की बेटी भी आ गई बाहर, सुप्रिया सोले, वो भी कह रही है कि भाई जान जो है वो बिल्कुल ये हो गया है, लॉ एंड ऑर्डर भाई एक गोली कांड चलने से पूरे राज्य का जो है और पूरे मुंबई का लॉ एंड ऑर्डर खराब हो गया हो, ये मुझे लगता है कि सलमान खान की घटना के बहाने ये बाकी लोग जो बिल्कुल ही अभी डाउन चल रहे हैं, इनको मौका मिल गया है बोलने का, थोड़ा सा मीडिया में फुटेज आ जाए, बयान आ जाए, सलमान खान की बात है, सारे चैनल वाले दिखाएंगे ही। तो ये मुझे लग रहा है कि आप जो है एक आ, घटना के ऊपर अपनी राजनीतिक रोटी जो है सेकने का आप काम कर रहे हैं। लेकिन वी मस्ट वेट कि भाई क्या हुआ है, कि वाकई हमला है, बिश्नोई गैंग है या फिर कोई नाटक है, नौटंकी है, ये अभी कुछ कह पाना ये थोड़ी जल्दीबाजी हो गई।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो हमें कुछ घंटों का इंतजार करना होगा क्योंकि जांच जो है वो की जा रही है, पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आखिर किसके इशारे पर इस वारदात को अंजाम दिया गया। बड़ी बात यह है कि किसी को भी कुछ नुकसान नहीं हुई है, न ही किसी के घायल होने की खबर सामने आई है। लेकिन हाँ जरूर सुबह सुबह दो अज्ञात बाइक सवार बदमाश आते हैं और सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग करके फरार हो जाते हैं। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital tv.